नमस्कार, गुड आफ्टरनून। मैं आज का ये एपिसोड एक कहावत से शुरू करना चाहूँगा। बहुत ही लोकप्रिय कहावत है, जानकार इसे सत्य मानते हैं। राष्ट्रपति पुतिन अपने देशद्रोही या फिर गद्दारों को माफ नहीं करते। जी हाँ दोस्तों, आज आप समझ गए होंगे कि मैं किसके बारे में चर्चा करने वाला हूँ। हाँ, मैं आज चर्चा करने वाला हूँ मर्सिनरी ग्रुप के जो प्रमुख थे येवगनी प्रिगोजिन, जो 25,000 से बड़े सैन्य जत्था को एक नेतृत्व प्रदान करते थे, उनकी असामयिक प्लेन दुर्घटना को लेके मैं बात करना चाहता हूँ। उनकी जीवनी के बारे में थोड़ा सा बात करना चाहता हूँ कि वो कहाँ से कहाँ पहुंचे, बहुत ही हम्बल बैकग्राउंड से आके भी बहुत ताकतवर जगह तक पहुंचे और अंततः उनका हश्र बहुत दुखदाई हुआ। तो आज का ये कार्यक्रम शुरू करते हैं, जानते हैं कि येवगनी प्रिगोजिन ने अपनी यात्रा के शुरुआती दौर में वो क्या करते थे, कैसे थे और कैसे वो यहाँ तक क्रेमलिन के पावर तक पहुंचे। तो यदि आप देखेंगे तो इनका बैकग्राउंड बहुत ही साफ सभी साफ छवि की नहीं रही है। ये लूटपाट के मामलों में, जालसाजी के मामलों में और भी कोई छोटे-मोटे जितने क्रिमिनल रिकॉर्ड्स हैं उनके खिलाफ रहे हैं। और 9 साल से अधिक प्रिगोजिन जेल में कारावास के तौर पे भुगत के आए हुए थे बाहर। जब वो जेल से बाहर आए तो उन्होंने अपने लिए एक कैटरिंग की व्यवसाय शुरू करी, रेस्टोरेंट्स शुरू किए और उसमें उनको खासा सफलता मिला। यही कैटरिंग के व्यवसाय के दौरान उनको अपने ही देश के जो होने वाले राष्ट्रपति थे उनसे निकट होने का एक मौका मिला। वो राष्ट्रपति पुतिन के बहुत ही नजदीक होते चले गए। उन्होंने उन, उनके जन्मदिन के पार्टियों की कैटरिंग, जो बड़े-बड़े उनके यहाँ पे गेस्ट्स थे, जो लीडर्स, वर्ल्ड वाइड लीडर्स थे, चाहे यूएस के प्रेसिडेंट रहे हों या फिर आपके फ्रांस के चिराग रहे हों या फिर जो रसिया के आर्म्ड फोर्सेस की कैटरिंग है उनको कैटर करने का काम जो है प्रिगोजिन लेने लगे। तो बड़े-बड़े कॉन्ट्रैक्ट्स, स्कूल के कैंटीन कॉन्ट्रैक्ट्स और भी बहुत बड़े-बड़े जो लीडर्स हैं उनके लिए जो भी पार्टी स्टैट्यूटरी होस्ट्स होते थे वो सारे वो करते थे। इस चित्र में भी आप देख पाएंगे ऊपर में कि बड़े डिग्निटरीज उनके ही इस प्रॉपर्टी पर जो पीछे खड़े हैं वही प्रिगोजिन है।
तो एक वक्त था जब प्रिगोजिन को पुतिन का खास खानसामा कहा जाने लगा, स्पेशल शेफ के तौर पे इनको दर्जा मिला और ये बहुत बड़ी उपलब्धि थी इनके लिए। ये धीरे धीरे क्रेमलिन के इनसाइड पावर्स में घुसते चले गए और बहुत पावरफुल होते चले गए। 2014 में इन्होंने एक मर्सिनरी ग्रुप का गठन किया। मर्सिनरी ग्रुप वो सैन्य जत्था है जो कि पेड आर्म्ड सर्विसेज मुहैया कराती है। पच्चीस हजार सेना की जत्थी को नेतृत्व करना, फॉर्म करना बहुत बड़ी बात है। और इस तरह से वो रसिया के लिए, जहां भी रसिया के इंटरेस्ट होते थे, रसिया के कॉजेज होते थे, उनके लिए ये जत्था जाकर के युद्ध करती थी या वहां पे जाकर के अपनी सैन्य बल प्रदर्शन करते थे। आ, हमेशा से इनका साख बहुत अच्छा नहीं रहा। इनका जो मोडस ऑपरेंडी था बहुत बार क्रूएल भी कहते थे लोग Wagner group का। आ, कई बार ह्यूमन राइट्स वायलेशन के केस में भी आ, ये नाम आगे आया, यूएन के फोर्सेस ने नाम लिए। लेकिन जो भी था ये अपने मकसद जो है कहीं भी टेरिटरी पे विक्ट्री करना या रशियन कॉजेज को हेल्प करने में हमेशा से इन्होंने रसिया की मदद करी। और यही वजह था कि रसिया के इन्होंने विश्वास हासिल कर लिया था, पुतिन का विश्वास हासिल कर लिया था इन्होंने। और इसी दौरान इन्होंने रसिया के लिए चाहे यूक्रेन का हमला हो या फिर सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक में भी जो कुछ उनको जो सहयोग चाहिए होते थे सैन्य, उसको भी इन्होंने दिया, लीबिया के लिए दिया, सूडान के लिए दिया, मोजाम्बिक के लिए दिया, माली के लिए दिया और फिर सीरिया। तो हर जगह पे Wagner group की कहीं ना कहीं उपस्थिति दर्ज होती चली गई। बहुत सारे कंट्रीज में इनकी आर्म्ड फोर्सेस की सर्विसेज थी, लेकिन सबकी जो केंद्र बिंदु था वो रशियन कॉजेज ही था। रसिया के लिए जहाँ जो सपोर्ट करना हो वो ये करते थे। इनका सैन्य जत्था का कार्यक्रम चलता रहा और रसिया ने 2022 में जब यूक्रेन पे आक्रमण किया तो उसमें Wagner group की बहुत ही अहम रोल था। उनको जो जो सीमा पे, जिन जिन फ्रंटियर्स पे उनको काम दिया गया वहां पे इन्होंने फतह हासिल की और यूक्रेन को काफी तबाही मचाई। इन्होंने बखमुत, सोलेदार और भी जगह पे कब्जा किया और बहुत ही हेवीली डिप्लॉय किए हुए वैगनर के फोर्सेस के तौर पे इन्होंने वहां पे सफलता हासिल किया। थोड़े दिनों के बाद इनको लगा कि रशियन फोर्सेस उतनी ज्यादा इन्वॉल्व नहीं है और ये रशियन आर्मी के लिए क्रिटिकल हो गए और इन्होंने कहा कि रशियन आर्मी उतनी जोरदार तरीके से नहीं लग रही है या उतनी अच्छी ट्रेंड नहीं है जितनी Wagner group के जो मर्सिनरी आउटफिट है वो ट्रेंड है, वो स्किल्ड है और वो उतनी जोश जज्बा से युद्ध में लड़ रही है।
और फिर एक मिसअंडरस्टैंडिंग हुई और इन्होंने अपना जत्था वहाँ पे हॉल्ट कर दिया और ये वापस मॉस्को की तरफ अपने आर्म्स खींच लिए। इन्होंने कुछ रशियन जो टैंक है उसको गिरा दिए और रशियन आर्मी के ऊपर अटैक कर दिया और इन्होंने कूच किया मॉस्को की तरफ। ये बहुत ही डरावना पल था। पुतिन भी सकते में आ गया कि हमारा ही ट्रूप, हमारा ही मर्सिनरी आउटफिट हमारे तरफ बंदूक तान के खड़ी है, टैंक्स तान के खड़ी है और वो क्रेमलिन की ओर बढ़ रही है और क्रेमलिन के अगेंस्ट खड़ी है, मॉस्को की ओर कूच कर रही है और चेतावनी दे रहे हैं। फिलहाल क्रेमलिन पावर्स ने, मॉस्को ने, पुतिन ने उसको हैंडल किया और उन्होंने जो है एक मध्यस्थता के लिए बेलारूस के राष्ट्रपति को भी आह्वान किया। लेकिन सबसे बड़ा धक्का पुतिन को ये लगा कि जिसको उन्होंने बहुत ही विश्वास के साथ पाला था, जो उनके विश्वास के घेरे में थे, उन्होंने आज जो है देशद्रोह कर दिया, इनके खिलाफ म्यूटिनी कर दिया, पुतिन के खिलाफ सर खड़ा करके आगे बढ़े। पुतिन ने कहा कि ये देशद्रोह है, इन लोगों ने हमारे देश और देशवासियों के पीठ में छुरा घोंपा है। ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट थी राष्ट्रपति पुतिन की। लेकिन उसी टाइम पे जो बेलारूस की जो लीडर हैं अलेक्जेंडर लुकाशेंको, उन्होंने मध्यस्थता की और Wagner group की जो मार्च थी टुवर्ड्स मॉस्को उसको रोका और वो लोग रुक गए। बात यह हुई कि वो लोग बेलारूस चले जाएंगे और वैगनर के जो प्रमुख है और जो उनके जो खिलाफ जो देशद्रोह के जो चार्जेज हैं वो ड्रॉप कर दिए जाएंगे, वैगनर के जो प्रमुख है उनके खिलाफ, ये तय हुआ। लेकिन पुतिन के दिल में कहीं ना कहीं ये चोट बैठ गई और पुतिन ने कहा था कि जो देशद्रोह करेगा या जिसने किया है उसको सजा जरूर मिलेगी। ये स्टेटमेंट बहुत ही खास है कि देशद्रोही को सजा तो मिलेगी और बराबर मिलेगी। बहुत सारे कयास लगाए जा रहे थे कि पुतिन जिस शख्सियत के मालिक हैं, जिस व्यक्तित्व के धनी हैं, कि वो देशद्रोही को नहीं छोड़ेंगे। प्रिगोजिन को बहुत सारे देश के बहुत सारे अंतर्राष्ट्रीय स्तर के नेता ने भी आगाह किया था कि आप अपनी जान की सुरक्षा के लिए ध्यान रखिएगा, ये इतनी आसानी से आप शायद मॉस्को के खिलाफ द्रोह करके छूट नहीं सकते हैं। और जबकि राष्ट्रपति पुतिन ने आपको खुले तौर पे ये कहा है, तो कहीं ना कहीं आपको सावधानी बरतनी जरूरी होगी।
और ये तय था कि पुतिन अपने देशद्रोहियों को, पुतिन गद्दारों को माफ नहीं करते। तो अंततः अभी तक ये एक मिस्ट्री है कि कैसे हुआ, लेकिन तकरीबन दो महीने के अंदर ही प्रिगोजनी जिस विमान में सवार होकर के कहीं जा रहे थे, वो विमान क्रैश हो गया और वो विमान नीचे गिर गया। उसमें प्रिगोजनी के अलावा दस और सवार थे, जिसमें उनके Wagner group के को फाउंडर भी थे। ये सारे के सारे मारे गए। और इस तरह से जो शख्स, जो प्रिगोजनी एक बार बहुत ही हम्बल बैकग्राउंड से शुरू करते हुए, छोटे मोटे क्राइम करते हुए, फिर कैटरिंग बिजनेस से लेके पुतिन के बहुत करीबी हो गए, क्रेमलिन पावर्स के बहुत ही करीबी हो गए। और एक गलती, एक देशद्रोह का जो उनका एक्ट था, उसके वजह से और उनकी नियति में पता नहीं ये क्या था, ये क्रैश लिखा हुआ था और वो उस क्रैश के शिकार हो गए और उसमें वो मारे गए। पुतिन ने इस पे एक इंक्वायरी भी बिठाया है और पुतिन ने कहा है कि उसने एक गलती किया था, लेकिन वो साहसिक था। लेकिन बाकी के जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर के नेता है, उनकी जो भौहें तनी है, उन्होंने जो आशंका जाहिर किया है, वो कहीं ना कहीं क्रेमलिन पावर्स की ओर इशारा करती है। और यही था एक दर्दनाक अंत। और देखिए, प्रिगोजिन बहुत ही छोटी सी जगह से आया था, बहुत पावरफुल हो गया, बहुत ताकतवर हो गया, इतना ताकतवर हो गया कि उन्होंने रशिया के जो आर्मी जनरल है उनके खिलाफ भी बोला कि आप लोग जो युद्ध कर रहे हो अभी यूक्रेन में, आप लोग नहीं कर रहे हो, हम कर रहे हैं, आप लोग कायर की तरह बैठे हुए हो। और अंततः उनका फेट जो है, उनका जो नियति है, उनको एक विमान दुर्घटना में, प्लेन क्रैश में, वो भी एक अंत की ओर जो है, अंत हो गया उनका भी। यदि आपको ये अच्छा लगा होगा तो इसको वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। इसी से हमको भी उत्साह मिलता है और कहीं ना कहीं हम आप तक जो है एक बहुत ही रेलिवेंट टॉपिक को लेके आगे आते हैं। Thank you so much.